इस कार्यक्रम को Joyce Meyer Ministries के मित्रों और भागीदारों द्वारा संभव बनाया गया है।
नमक बनो और हल्के बनो। आपका जीवन किसी दूसरे को प्यासा बनाए, किसी दूसरे के अंधकार में प्रकाश बनो। अपने स्वयं को अपने दिमाग से निकालो और मैं आपको बता रही हूँ, परमेश्वर आपके लिए पांच मिनट में उससे ज्यादा करेगा जो आप नहीं कर सकते। आज रात मैं आपके साथ जो साझा करने वाली हूँ उसके विषय में मैं बहुत उत्साहित हूँ। इसलिए नहीं कि मैंने पहले कभी इसे साझा नहीं किया है, क्योंकि वास्तव में मैंने किया है, लेकिन मैं प्रार्थना कर रही थी कि आज रात आखिर आप ये सुनने वाले हैं। सिर्फ इसलिए कि हम एक कुर्सी पर बैठकर कुछ सुनते हैं तो ज़रूरी नहीं कि हम इसे समझें। इसलिए पौलुस प्रेरित कहता है, वही बातें तुमको बार-बार कहने में मुझे तो कुछ कष्ट नहीं होता, क्योंकि ईमानदारी से कभी-कभी किसी बात को हमें बार-बार सुनने की ज़रूरत होती है। लगभग पच्चीसवीं बार सुनने पर आपको ये समझ में आता है और आप जैसे समझते हैं और ओह, और ये तो ऐसे कि आपके लिए ये एक एकदम नया है, लेकिन परमेश्वर ने पहले ही आपको कई बार ये दिया है। अब मैं मत्ती अध्याय चौबीस वचन चार से शुरू कर रही हूं और यह अंतिम समय के संकेतों के बारे में है, जो शायद हम सब जानते हैं कि हम उसी समय में जी रहे हैं। अब मैं जानती हूं कि हर पीढ़ी को यही लगता है कि वो भिन्न है, लेकिन एक बात निश्चित है, हम अन्य पीढ़ियों की तुलना में इससे कहीं आगे और हर एक हमेशा एक में दिलचस्पी रखता है कि अंतिम समय के संकेत क्या होने वाले हैं। खैर, यदि आप मत्ती अध्याय चौबीस पढ़ें और आज दुनिया में जो कुछ चल रहा है उस पर नजर डालें, एक बात जो वो यहाँ नहीं कहता लेकिन यहाँ लिखा है कि वहाँ बहुत ज्यादा धोखा होगा। जब हम जानते हैं धोखा शैतान से आता है, कल रात हमने कहा था कि धोखे का मतलब है झूठ का विश्वास करना। जब हम झूठ पर विश्वास करते हैं तो हमें धोखा मिलता है। जैसे कि कई वर्षों तक मेरा मानना था कि मेरा जीवन हमेशा घटिया रहेगा क्योंकि अ, मेरे पिता ने मेरा यौन शोषण किया था। मैं बस यही मानती थी। आप जानते हैं, इसने मुझे नुकसान पहुंचाया और मेरे जीवन को नुकसान पहुंचाया और मैं जो कुछ भी होती या हो सकती थी मैं नहीं कर सकती थी, वो गुजर चुका था। खैर देखो, वो झूठ था, लेकिन जब तक मैंने इसका भरोसा किया वो मेरी वास्तविकता थी। और जब मैंने पाया कि परमेश्वर मुझे चंगा करेगा और न केवल चंगा करेगा लेकिन यदि मैं उस पर विश्वास करूंगी तो वो मुझे छुड़ाएगा। बाइबल में लिखा है कि वो मुझे मेरी जवानी की लज्जा से छुड़ाएगा।
परमेश्वर हमारा बदला चुकाने वाला है। लेकिन यदि आप अपने ऋणों को जमा करने की कोशिश करेंगे तो परमेश्वर आपके लिए ये करने में शामिल नहीं हो सकता, इसीलिए वो हमें क्षमा करने के लिए कहता है। और इससे भी आगे बढ़कर वो कहता है कि अपने शत्रुओं से प्रेम करो और उसके लिए प्रार्थना करो, इसलिए नहीं कि वो इसके लायक हैं या ये इसलिए नहीं कि आपके लिए ये करना आसान है, बल्कि ये उसे काम करने देता है। और मैं आपको बता दूं, जब परमेश्वर किसी पर काम करने वाला होता है तो शैतान भी रास्ते से हट जाता है, क्योंकि परमेश्वर जीतने वाला है। लेकिन बाइबल में लिखा है कि अंतिम दिनों में धरती पर ऐसे भारी क्लेश होंगे कि यदि प्रभु उन दिनों को कुछ चुने हुए के कारण न घटाए तो कोई प्राणी, अब इसे समझ ले, धरती पर आने वाले भारी क्लेश से कोई प्राणी नहीं बच सकता था। हमें सच्चाई का सामना करना है कि हम बेहद खतरनाक समय में जी रहे हैं, लेकिन मैं अपना जीवन जीने से नहीं डरती, क्योंकि मैं परमेश्वर के हाथों में हूँ, शैतान के हाथों में नहीं हूँ। मैं परमेश्वर के हाथों में हूँ, मैं परमेश्वर के हाथों में हूँ, क्योंकि मैं जानती हूँ कि शैतान को दूर रखने के लिए, मुझ पर हमला करने के लिए नहीं, बल्कि जीतने से दूर रखने के लिए परमेश्वर के साथ कैसे काम करना है। शत्रु एक मार्ग से हम पर चढ़ाई करेंगे, परंतु हमारे सामने से सात मार्ग से होकर भाग जाएंगे। यदि हम जानते हैं कि उसका ठीक से सामना कैसे करना है, तो वचन चार से शुरू करते हैं। लिखा है कि वे जानना चाहते हैं कि ये सब बातें कब होने वाली हैं, किस किस पर हमें नज़र रखनी चाहिए। और इसलिए यीशु ने उनको उत्तर दिया, सावधान रहो, कोई तुम्हें भरमा नहीं न पाए। इसलिए आप ये नहीं मान सकते कि आप धोखे से ऊपर हैं, क्योंकि मैं आपको बता सकती हूँ कि आप नहीं हैं। यहाँ ऐसा कोई नहीं जो इतना आध्यात्मिक है कि उनके लिए धोखा खाना असंभव हो। इसलिए हमें पूरी बाइबल में बताया गया है कि ध्यान रखें, प्रार्थना करें और खबरदार रहें और सतर्क रहें और अपनी निगरानी करें। सावधान रहो, कोई तुम्हें भरमा नहीं न पाए, क्योंकि बहुत से ऐसे होंगे जो मेरे नाम से आकर कहेंगे कि मैं मसीह हूं, और बहुत तुमको भरमाएंगे। तुम लड़ाइयों और लड़ाइयों की चर्चा सुनोगे, तो घबरा मत जाना, क्योंकि इनका होना अवश्य है, परंतु उस समय अंत न होगा, क्योंकि जाति पर जाति और राज्य पर राज्य चढ़ाई करेगा और जगह जगह भूकाल पड़ेंगे और मुई डोल होंगे। ये सब बातें परीक्षाओं का आरंभ होंगी किसी <laughs> अन्य समय की तुलना में। वो क्या कहते हैं, प्राकृतिक आपदाएँ आज ज़्यादा हैं। मुझे लगता है, मेरा मतलब है कि बहुत समय पहले उनके पास रिपोर्ट करने का कोई तरीका नहीं था और ये हमेशा से आसपास हो रहे हैं, लेकिन हमारी मिनिस्ट्री पिछले कुछ सालों से 188 राष्ट्रीय आपदाओं में लोगों की मदद करने में शामिल रही है। ह्यूस्टन में एक साल पहले बाढ़ आई थी और अब फिर से वहाँ पानी भर गया है। तीस इंच बारिश। एयरपोर्ट बंद है, जो लोग यहाँ कॉन्फ्रेंस में आने वाले थे उनके जहाज़ उड़ नहीं पाए। यहाँ तक एक तूफान है और वहाँ आग है और एक, मुझे लगता है पिछले साल हम कैलिफोर्निया में थे, रेंडिंग में अब आग ही आग थी। वहाँ बहुत से लोग हैं जो आहत हैं और लोग हैरान है कि क्या हो रहा है यहाँ, इस सब में परमेश्वर कहाँ है? और आप जानते हैं बाइबल में एक वचन में लिखा है, जितना अधिक पाप बढ़ता है, अब इसे सुने, सृष्टि कराह रही है और परमेश्वर के पुत्रों के प्रकट होने की बाट जो रही है। इसलिए मुझे लगता है हमारी धरती कराह रही है। मुझे लगता है ये चिल्ला रही है कि आज दुनिया के पाप और अविश्वास के वजन के नीचे ये भी ज्यादा समय तक नहीं रह सकती। अब मैं आपके साथ ईमानदार रहूंगी, हालांकि मैं लाखों लोगों के सामने हूँ टीवी के जरिए और मैं पूरा समय पब्लिक में हूँ। इसी तरह से मैं काफ़ी अकेला जीवन जीती हूँ और शायद ये थोड़ा अजीब लगे, लेकिन मैं करती हूँ। और जब मैं मिनिस्ट्री में लोगों से बात करती हूँ जो कि वास्तव में एक जगह से दूसरी जगह घूमते हैं और मेरी अपेक्षा वे ज़्यादा कामों में शामिल हैं, और आपके साथ ईमानदारी से मैंने हमेशा बिल्कुल ऐसा महसूस किया है जैसे मुझे केवल अपने काम से चिपके रहने की ज़रूरत है और वही करूँ जो मुझे लगता है कि परमेश्वर चाहता है कि मैं करूँ, उसी राह पर चलो जो उसने किया कि मुझे चलना है। और ये बहुत अच्छा काम चल रहा है, इसलिए मैं इसे ठीक करने वाली नहीं हूँ, क्योंकि कभी-कभी जब आप बाहर निकलकर बहुत सी चीज़ों में शामिल होते हैं तो जब तक आप वास्तव में बहुत मजबूत नहीं होते, जैसा कि बहुत से लोग हैं, ऐसी चीज़ों में फंस जाना आसान होता है जो वास्तव में समझ में नहीं आती हैं। लेकिन कुछ चीज़ें जो सुन रही हूँ, जैसे कि कितना मूर्ख है, मेरा मतलब ईमानदारी से सिर्फ सिर्फ मूर्ख। आज किसी ने मुझे कुछ बताया और वास्तव में मुझे ऑनलाइन दिखाया लोगों को। ये एक समूह है जो बहुत बहुत ईसाई थे, वे अब पौधों के सामने अपने पापों को स्वीकार कर रहे हैं। और, और मैं जैसे, ओह, अब मैं जानती हूँ कि ये मुझे मुसीबत में डाल देगा, लेकिन किसी को वास्तव में आपको ये बताने की ज़रूरत है। परमेश्वर ने पौधों को बनाया है और पौधे आपके पाप क्षमा नहीं करते।
और मेरे लिए ये चीज़ इतनी हास्यास्पद है, मैं जैसे कोई ऐसे कैसे विश्वास कर सकता है। इसलिए हमें सच्चाई का प्रचार करते रहना है और करना है। आप जानते हैं, इसे चाशनी में डुबोकर मीठा और अच्छा बनाने की कोशिश नहीं करनी ताकि हर कोई इसे निगल सके। यदि आपको लगता है कि कभी-कभी मैं कठोर होती हूँ तो आपको यीशु को उपदेश करते सुनना चाहिए। तुम सांपों, तुम सांपों के समूह, तुम बस पाखंडी हो, उसने कहा। तुम चूना की टिकी हुई कब्रों के समान हो जो भीतर मुर्दों की हड्डियों से भरी है। मैं कभी-कभी एक प्रकार से परमेश्वर की प्रतिष्ठा की रक्षक होती हूँ। क्रिस क्रेन और मैं एक बार मिलकर शॉपिंग कर रहे थे और हम एक <laughs> स्टोर में गए। हम चारों ओर देख रहे थे और जिक्र किया कि हम दौरे पर थे और उन्होंने कहा वो आप यहाँ क्या कर रहे हैं। खैर, एक मिनिस्टर है और एक सम्मेलन करने वाले हैं और उसने कहा ओ हाँ, मैं भी आध्यात्मिक हूँ। खैर, उसी समय मैंने, ओ आप आध्यात्मिक है। उसने ये नहीं कहा कि आप ईसाई थी, उसने कहा कि मैं आध्यात्मिक हूँ और इसलिए हम थोड़ी बातचीत करने लगे और उसने कुछ अश्लील शब्द कहे और फिर उसने कहा ओ मुझे माफ़ करें, लेकिन उसने कहा सच कहूँ तो मुझे लगता है परमेश्वर भी गाली देता है। ठीक है, अब मुझे गुस्सा आ गया। मैं परमेश्वर की प्रतिष्ठा की रक्षा करने वाली थी। मैं काउंटर पर झुकी और मैंने कहा परमेश्वर गाली नहीं देते। और क्रिस्टीन केन ने एक तरफ बिल्कुल मेरे सामने झुकते हुए कहा, लेकिन वो उन लोगों से प्रेम करता है जो ऐसा करते हैं। और बाद में परमेश्वर ने मुझे कहा, तुम मछली को साफ करने की कोशिश कर रही थी जिसे अभी हमने पकड़ा भी नहीं था। तो आप जानते हैं ये दिल से एक ईसाई मत प्रकारक हैं और वो चाहती थी कि लड़की को बचाएं और मैं एक शिक्षिका हूँ। लेकिन वहाँ कुछ अजीब बात है। प्रभु दया कर, फिर वे तुम्हें पकड़वाएंगे और तुम्हें मार डालेंगे। और आप जानते हैं ईसाई अब दुनिया में सबसे ज़्यादा सताए जाने वाले हैं और ये यहाँ अमेरिका में भी पहुँच रहा है। और इस जगह की स्थापना इसलिए की गई थी कि लोगों को धार्मिक स्वतंत्रता मिल सके। और अब हर तरह के धर्म को स्वतंत्रता है सिवाय ईसाइयों के। और बेहतर हो कि हम खड़े हो जाएं और अपने अधिकारों के लिए एक सही तरीके से लड़े, न कि हिंसक तरीके से, लेकिन एक सही तरीके से, या हम उन्हें खो देंगे हमेशा के लिए। फिर वे तुम्हें पकड़वाएँगे और तुम्हें मार डालेंगे और मेरे नाम के कारण सब जातियों के लोग तुमसे बैर रखेंगे और उस समय बहुत तेरे विश्वास से फिर जाएँगे। आज यही हो रहा है और बहुतों को भरमाएँगे। इसे समझे और भरमाओ और एक दूसरे से बैर रखेंगे। और यही मुझे अभी से चिंतित करता है। वहाँ बहुत गुस्सा होगा और घृणा और संघर्ष और धारणा और आलोचना और गॉसिप और क्षमा न करना और कड़वाहट और नाराजगी। और यही वजह है कि चर्च के पास कोई शक्ति नहीं है। अभिषेक वहां रहता है जहां शांति हो सकती है, और यदि हमारे पास परमेश्वर का अभिषेक नहीं है तो हमारे पास कुछ नहीं है। और आप में से कोई शायद ये भी नहीं जानते वो क्या है। परमेश्वर का अभिषेक बहुत कीमती है। यह आपके जीवन में उसकी शक्ति और उसकी उपस्थिति है। और बाइबल में लिखा है, यदि आपके पास अभिषेक है तो किसी को आपको सिखाने की ज़रूरत नहीं है। अब ये किसी शिक्षक के बारे में बात करने जैसा नहीं है, जैसे कि मैं एक शिक्षक हूँ, ये कलीसिया के लिए एक देन है, लेकिन इसका मतलब है कि आपको बताने की ज़रूरत नहीं है कि कोई दूसरे आपको बताए कि आपको हर समय क्या करना है, क्योंकि आपके जीवन में परमेश्वर की उपस्थिति आपको बताएगी कि आपको दाएं जाना है या बाएं जाना है, या आपको हाँ कहना है या ना कहना है। आपको परमेश्वर का अभिषेक चाहिए, न केवल प्रचार के लिए, लेकिन आपको उसके अभिषेक की ज़रूरत है बच्चों को पालने के लिए, काम पर जाने के लिए और स्वस्थ आने के लिए। स्पष्ट रूप से कहती हूँ, परमेश्वर का अभिषेक पाना और किसी से नफरत करना एक ही समय में आप नहीं कर सकते। अब मैं जानती हूँ कि ये पहला संदेश नहीं है जो आपने लोगों को माफ़ करने पर सुना है, और इस सब के बारे में मैं आज रात बात करने वाली नहीं हूँ, लेकिन यदि आप अभी लोगों पर गुस्सा हैं, गुस्से में रहते हैं, तो आपको अभी भी ये संदेश सुनने की ज़रूरत है। और मैं जानती हूँ हम ऐसे ही हैं, लेकिन आप नहीं जानते उन्होंने क्या किया था। इससे फ़र्क नहीं पड़ता, और मैं किसी की भावना को आहत करने के लिए नहीं कह रही हूँ। बेशक आपकी पीड़ा महत्वपूर्ण है और आप किस में से होकर गुजरते हैं वो महत्वपूर्ण है, लेकिन यदि यीशु हमारे लिए कर सकता था जो उसने हमारे लिए किया, वो हमारे लिए मरा जब हमें परवाह भी नहीं थी। आइए भी ऐसे मत देखिए जैसे आपको नहीं पता। ऐसा कोई नहीं है जिसने मेरे साथ इतना बुरा किया हो जितना मैंने परमेश्वर के साथ किया है।
और वो मुझे बार बार क्षमा करता है और वो हमें जो कुछ भी देता है वो उम्मीद करता है कि हम बांट दे। अब ये है, तुम मुझ पर भरोसा करते हो। आप में से कितने मुझ पर भरोसा करते हैं? मैं आपको बताने वाली हूँ कि मा, मेरा मानना है कि आज दुनिया में ये सब नफ़रत और गुस्सा सबसे बड़ी और नंबर एक समस्याएं हैं और ये सब भयानक, ये पूरी तरह भयानक है। लोग एक दूसरे से उनकी त्वचा के रंग से नफ़रत करते हैं। वे किस चर्च में जाते हैं उसकी वजह से एक दूसरे से नफ़रत करते हैं। वे एक दूसरे से नफ़रत करते हैं क्योंकि वे ये भी नहीं जानते कि एक दूसरे से नफ़रत क्यों करते हैं। मेरा मतलब है लोग बस सब पागल हैं। मुझे लगता है कि दुनिया में जो कुछ चल रहा है उसके बारे में लोग पागल हैं और वे नहीं जानते क्या करना चाहिए, इसलिए बस पागल हो रहे हैं। और आपको ये रोकना चाहिए, आपको इससे दूर रहना चाहिए, आपको उसके समाधान के लिए कुछ सोचना चाहिए, क्योंकि आप जब भी किसी को ठेस पहुंचाते हैं परमेश्वर आपको देख रहा होता है। दो कुरिन्थियों अध्याय एक, मुझे लगता है वचन दस और ग्यारह, पौलुस कहता है हम क्षमा करते हैं कि शैतान का हम पर दांव न चले। आप इसलिए क्षमा नहीं करते क्योंकि ये आसान है, आप क्षमा करते हैं क्योंकि आप नहीं चाहते कि शैतान को आपके जीवन का दरवाजा खुला हुआ मिले। यहाँ आने से पहले मैं प्रार्थना करती हूँ, परमेश्वर मैं आज रात को क्या कर रही हूँ, कृपया लोगों को सुनने दे। मेरा मतलब है मैं सच में चाहती हूँ कि आप ये सुने। मैं चाहती हूँ कि आप इसे इतना तो समझे कि घर जाकर आप कुछ बदलाव करें। मैं नहीं चाहती कि कोई भी सम्मेलन को छोड़ते हुए किसी पर नाराज हो। खैर, या मैं मैं आपको बता दूं, ये विश्वास की एक बूंद है। मैं नहीं जानती, मेरा मतलब है मुझे खेद है, लेकिन मैं आपको बस आज रात व्हिप्ड क्रीम और केक नहीं दे सकती। यदि आप सिर्फ एक और कटोरी चीनी चाहते हैं तो कहीं और जाओ, हमारे पास मीट और सब्जियां हैं। अब मैं उस हिस्से पर आने वाली हूँ जो मुझे बहुत पसंद है। तब बहुत तेरे ठोकर खाएंगे और एक दूसरे को पकड़ पाएंगे और भरमाएंगे और एक दूसरे से बैर रखेंगे और बहुत से झूठे भविष्यद्वक्ता उठ खड़े होंगे और बहुतों को भरमाएंगे। अब यहाँ वचन बारह में और अधर्म के बढ़ने से बहुतों का प्रेम ठंडा हो जाएगा।
यह अंतिम समय के संकेतों में से एक है कि बड़े-बड़े समाजों के लोगों का प्रेम ठंडा पड़ रहा है, क्योंकि वे भी दुनिया में हो रही बुराइयों और दुनिया को सभी समस्याओं में फंस रहे हैं और इसलिए हम सब क्रोधित और आप जानते परमेश्वर पर नाराज़ और हम समझते नहीं हैं और बक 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 करते हैं और हमें क्या करना है, हमें समझना है कि ये शैतान है, ये शैतान है, ये शैतान है, ये शैतान है, ये शैतान है। कोई कह सकता है ये शैतान है, ये है। और ये जान ले कि प्रेम आध्यात्मिक युद्ध का उच्चतम रूप है। अब कृपया इसे समझिए, हम शैतान को कैसे हराना है इस बारे में बात कर रहे हैं। और मैं आपको बताना चाहती हूँ कि बुराई पर विजय पाने का केवल एक ही तरीका है और वो है कि भले बनो, अच्छाई करो, लोगों से प्रेम करो, दान करो, मदद करो, सेवा करो। और यदि आप समझ रहे हैं या नहीं, इसका फैसला करने के लिए आपको चेहरों पर देखूं तो मैं यहाँ परेशानी में हूँ। मुझे किसी का पता करना चाहिए जो कि मेरे साथ पेज वन पर है। और हाँ, मैं चाहती हूँ कि मन से कूद जाऊं और कहूं हमें बदलने की <laughs> ज़रूरत है और हमें स्वयं को अपने दिमाग से निकालने की ज़रूरत है, न कि सृष्टि का केंद्र बिंदु बनने की। बाइबल में क्या लिखा है? यदि तुम मेरे अनुयायी बनकर मेरे पीछे आना चाहते हो तो तुम्हें अपने आप को भूलना होगा। यदि कोई मेरे पीछे आना चाहे तो अपने आप का इनकार करे और अपना क्रूस उठाए और मेरे पीछे होने। और आप तो जैसे खैर मेरे साथ क्या होने वाला है, मैं आपको बताऊंगी कि आपके साथ क्या होने वाला है। यदि आप अपने आप को भूलकर लोगों की सेवा में परमेश्वर को याद करेंगे, परमेश्वर पिछले दरवाजे से अंदर आएगा और आपकी देखभाल करेगा और ये सब उससे कहीं ज्यादा होगा जो आप खुद करेंगे। आगे बढ़ो, मैं बस आपको परमेश्वर को आजमाने की चुनौती देती हूँ और देखो कि आपने स्वयं के लिए कभी किया है, उससे बेहतर आपकी देखभाल करने का काम कर रहा है ये भी लंबा समय। और मैं आपको बता रही हूँ, मैं एक स्वार्थी आत्मकेंद्रित जीवन जी रही थी। ओ, और जब मुझे विश्वास के बारे में पता चला, मैं बहुत उत्साहित थी क्योंकि मुझे लगा था कि मैं विश्वास का इस्तेमाल करके हर चीज पा सकती हूँ जो मैं चाहती हूँ। और परमेश्वर मुझे दिखा रहे थे कि तुम जो चाहते हो वैसा नहीं होगा। <laughs> आइए भी। हर चीज़ जो आप चाहते हो उसे पाने में आनंद नहीं है। आनंद मिलता है दूसरे लोगों के लिए करने, देने और सेवा करने में। मैं ना खुश थी, ना खुश थी और ना खुश थी, और यदि मेरी मिनिस्ट्री बढ़ेगी तो मैं खुश होंगी और मिनिस्ट्री बढ़ेगी और फिर मैं खुश होंगी। मैं ना खुश थी, ना खुश थी और आखिरकार मैंने परमेश्वर से कहा, मैं बीस साल से चर्च का काम कर रही हूँ, फिर क्यों मैं अभी भी ना खुश हूँ? उसने मुझसे जवाब दिया, उसने कहा क्योंकि तुम स्वार्थी हो। मुझे आश्चर्य है कि यदि यहाँ कोई और है जिसे शायद उस दिन वहां होना चाहिए था जिस दिन मैंने प्रार्थना की थी। मेरे बारे में क्या, मेरे बारे में क्या, मेरे बारे में क्या। लेकिन आज जब हम इसके बारे में बात कर रहे हैं तो क्रिस ने मुझे एक दिलचस्प बात कही। उसने कहा शायद तुम्हें लोगों को <laughs> बताना चाहिए कि प्रेम क्या है, क्योंकि देखो हम आइसक्रीम से प्रेम करते हैं और हम अपनी बिल्ली से प्रेम करते हैं और फिल्मों से और घर से प्रेम करते हैं और हम परमेश्वर से प्रेम करते हैं, हम लोगों से प्रेम करते हैं। <laughs> आप आइसक्रीम से प्रेम नहीं करते, आपको वो पसंद हो सकती है, आपको उसका स्वाद पसंद है, लेकिन हम उसे प्रेम नहीं करते। और मुझे लगता है कि वास्तव में प्रेम क्या है ये हमें समझने की ज़रूरत है। प्रेम ऐसी चीज़ है जिसे आप देख और महसूस कर सकते हैं और ये आपको छू सकता है और ये अन्य लोगों को छू सकता है और ये ज़िंदगियाँ बदल सकता है, ये आपको बदल सकता है और ये उन लोगों को बदल सकता है जिन्हें आप प्रेम करते हैं। मुझे आपको कुछ बताने दी, यदि आप एक ईसाई हैं तो पहले से ही आपकी परवाह की जा रही है, आप स्वर्ग में जाने वाले। इसलिए मुझे आपको बताना, वास्तव में हर आश्रय और उद्देश्य से आपका सौदा हो चुका है, आपका नाम पुस्तक में है। आप यहाँ एक कारण से, और हम स्वयं को खुश करने की कोशिश करते रहते नहीं हैं। यह है कि अपना प्रकाश चमकने दो। आओ भी नमक बनो और हल्के बनो। आपका जीवन किसी दूसरे को प्यासा बनाए, किसी दूसरे के अंधकार का प्रकाश बनो। अपने स्वयं को अपने दिमाग से निकालो। मैं आपको बता रही हूँ, परमेश्वर आपके लिए पांच मिनट में उससे कहीं ज्यादा करेगा जो आप पूरे जीवन में नहीं कर सकते। और आप इतने खुश होंगे कि आपको खुद को खड़ा रख पाना मुश्किल होगा। खैर, हमें लगता है कि हम में से कई ये मानते हैं कि हम अंतिम दिनों में जी रहे हैं जिसके बारे में यीशु ने बाइबल में बताया, और इस वचन में वो कहता है कि उस समय के दौरान दूसरों के लिए हमारा प्रेम ठंडा हो जाएगा, लेकिन हम रोज़ किसी न किसी के लिए कुछ अच्छा करके इस पर जीत पा सकते हैं। जब हम सच्चे प्रेम में चलते हैं तो हम सच्चे आनंद का अनुभव करेंगे।
इस कार्यक्रम को Joyce Meyer Ministries के मित्रों और भागीदारों द्वारा संभव बनाया गया है।